Good Morning India, मैं हूं आपके साथ Arzoo Sai. दिल्ली के आबकारी नीति घोटाला मामले में गिरफ्तार किए गए दिल्ली के उप मुख्यमंत्री Manish Sisodia को आज Rouse Avenue Court में पेश किया जाएगा। इनकी पेशी दोपहर दो बजे के करीब होनी है, जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए भी हो सकती है। वहीं सिसोदिया की गिरफ्तारी के विरोध में आज आम आदमी पार्टी देश भर में प्रदर्शन कर रही है। दिल्ली में बीजेपी मुख्यालय के बाहर आप नेता और कार्यकर्ता प्रदर्शन करेंगे। कल CBI ने कैमरा के सामने करीब आठ घंटे की पूछताछ के बाद Manish Sisodia को गिरफ्तार कर लिया था। CBI ने कहा कि पूछताछ में सहयोग नहीं कर पा रहे हैं सिसोदिया और सवालों के सही जवाब नहीं दे रहे हैं। सिसोदिया को रात भर CBI के लॉकअप में रखा गया। इस गिरफ्तारी को आम आदमी पार्टी ने लोकतंत्र के लिए काला दिन बताया है। आम आदमी पार्टी ने कहा कि ये पूरी स्क्रिप्ट बीजेपी के मुख्यालय में लिखी गई है और जांच एजेंसियां बीजेपी की इकाई के तौर पर काम कर रही हैं। वहीं बीजेपी के प्रवक्ता संबित पात्रा ने कहा कि आबकारी नीति को मंत्रियों के सामने रखने से पहले आम आदमी पार्टी ने शराब माफियाओं तक पहुंचा दिया, जिससे शराब माफिया अपने फायदे की नीतियों को अपना ले और हानि के विषय को बदल दिया जाए।
दिल्ली के मुख्यमंत्री Manish Sisodia रविवार सुबह 11 बजे पूछताछ के लिए CBI मुख्यालय पहुंचे तो बाहर नहीं निकले। CBI ने करीब आठ घंटे कैमरे के सामने पूछताछ के बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया। मामला दिल्ली सरकार की आबकारी नीति 2021-22 से जुड़े कथित घोटाले का है। CBI सूत्रों के मुताबिक मनीष जांच में सहयोग नहीं कर रहे थे और सवालों के सही जवाब नहीं दे रहे थे, इसलिए उन्हें गिरफ्तार किया गया। सूत्रों के मुताबिक दावा किया जा रहा है कि इस मामले में आरोपी नंबर वन Manish Sisodia के खिलाफ पुख्ता सबूत हैं। उधर आम आदमी पार्टी ने इस गिरफ्तारी को लोकतंत्र के लिए काला दिन बताया।
Manish Sisodia जी को आज एक पूरी तरह से फर्जी और झूठे केस में फंसा के उनको गिरफ्तार किया गया है। मनीष जी एक ईमानदार, देशभक्त और साहसी व्यक्ति हैं। देश के अंदर शरीफों को, देशभक्तों को, अच्छे लोगों को, ईमानदार लोगों को तो पकड़ पकड़ के जेल में डाल रहे हैं, और जो जिन लोगों ने अरबों खरबों रुपए लूट लिए बैंकों के और इनके, वो इनके दोस्त हैं।
मैं कहूँगा ये Manish Sisodia की गिरफ्तारी नहीं है, लाखों बच्चों के भविष्य की और उनकी उच्च शिक्षा की अवमानना है।
क्योंकि स्कूलों में अक्सर लिखा रहता है, अगर आप छोटों के लिए स्कूल बना दोगे तो बड़ों के लिए जेल बनाने नहीं पड़ेंगे, लेकिन स्कूल बनाने वाले को जेल भेजना ये सिर्फ बीजेपी का एजेंडा ही हो सकता है।
इससे पहले रविवार सुबह अपनी मां से आशीर्वाद लेने के बाद मनीष जब घर से निकले तो उन्हें इस बात की पूरी आशंका थी कि इस बार आबकारी घोटाले में CBI द्वारा पूछताछ के बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा। महात्मा गांधी की समाधि पर श्रद्धांजलि अर्पित की और फिर खुली कार से पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा कि सियासी साजिश के तहत उन्हें गिरफ्तार करने की तैयारी है।
तरह तरह के झूठे आरोप लगा के आज मुझे जेल में डालेंगे। मैं जेल जाने से नहीं डरता। हम लोग भगत सिंह के अनुयायी हैं। सरदार भगत सिंह जी देश के लिए फांसी पर चढ़ गए थे। इनके झूठे आरोपों के चक्कर में एक आध बार जेल जाना तो छोटी सी बात है।
Manish Sisodia आप कार्यकर्ताओं के हुजूम के साथ CBI मुख्यालय पहुंचे। उनके समर्थन में वहां विरोध प्रदर्शन कर रहे आपके वरिष्ठ नेताओं संजय सिंह और गोपाल राय समेत करीब 50 आप कार्यकर्ताओं को हिरासत में लिया गया।
मैं समझता हूं ये जुर्म की इंतहा है, ये तानाशाही की इंतहा है। ये एक ऐसे शिक्षा मंत्री पर कार्रवाई है जो दिल्ली के लाखों बच्चों के लिए दिन रात मेहनत करके उनका भविष्य बनाने का काम कर रहा था। मोदी जी, आपने अच्छा नहीं किया।
आबकारी नीति में कथित घोटाले में दिल्ली के उपराज्यपाल के निर्देश पर CBI ने 19 अगस्त 2022 को केस दर्ज किया था। CBI की एफआईआर में कुल 15 आरोपी हैं, जिनमें मनीष आरोपी नंबर वन है। जांच एजेंसी इस सिलसिले में Manish Sisodia समेत कई आरोपियों के यहां छापेमारी कर चुकी है। उधर प्रवर्तन निदेशालय भी इस घोटाले की जांच कर रहा है। दोनों एजेंसियों ने अब तक इस मामले में 10 आरोपियों को गिरफ्तार किया है। CBI और ED इस मामले में तीन चार्जशीट दायर कर चुकी हैं। एक आरोपी दिनेश अरोड़ा सरकारी गवाह बन गया है। जांच एजेंसियों के मुताबिक आरोपियों ने इस दौरान सबूत छुपाने के लिए 170 मोबाइल फोन और सिम कार्ड नष्ट किए। Manish Sisodia पर भी आरोप है कि उन्होंने सात मोबाइल फोन बदले। आरोप पत्र के मुताबिक दक्षिण भारत की शराब लॉबी से आप नेता विजय नायर को कमीशन के तौर पर 100 करोड़ रुपए मिले, जिनका इस्तेमाल आम आदमी पार्टी ने गोवा के चुनावों में किया। इस मामले में अरविंद केजरीवाल के पीए विभव, Manish Sisodia के पीए देवेंद्र शर्मा और स्वास्थ्य मंत्री रहे सत्येंद्र जैन से भी पूछताछ हो चुकी है। प्रवर्तन निदेशालय के मुताबिक ये घोटाला दो तिहत्तर करोड़ रुपए से ज्यादा का है। आरोपों के मुताबिक आबकारी मंत्री Manish Sisodia ने शराब कारोबारियों से मिलकर ऐसी आबकारी नीति बनाई जिससे शराब कारोबारियों को फायदा हुआ और उसके बदले आप नेताओं को मोटा कमीशन मिला।
आज हम शिक्षा मंत्री Manish Sisodia जी के बारे में बात नहीं कर रहे हैं। कहीं न कहीं अपनी शिक्षा नीति, अपने स्कूल, इनके विषयों को सामने लाकर Manish Sisodia की रक्षा करने की कोशिश कर रहे हैं। मगर प्रश्न उठता है, शराब मंत्री Manish Sisodia जी ने शराब का घोटाला किया या नहीं किया? क्या यह हकीकत नहीं है कि आज दिल्ली में बच्चा बच्चा ये जानता है कि आम आदमी पार्टी और Manish Sisodia जी ने अपने कमीशन के चक्कर में, यह एक टेक्निकल विषय है, हर कोई जानता है कि जहां तक होलसेलर के कमीशन का विषय था, पहले जो कमीशन दो प्रतिशत का था उस कमीशन को बढ़ा करके बारह प्रतिशत का कमीशन किया गया था।
अब सोमवार को Manish Sisodia को दिल्ली की Rouse Avenue कोर्ट में पेश किया जाएगा।
तो सिसोदिया की गिरफ्तारी के बाद आम आदमी पार्टी में हलचल है और अब चलिए ये समझते हैं कि आखिर सिसोदिया इतने अहम क्यों हैं। दरअसल अरविंद केजरीवाल के सबसे भरोसेमंद साथी हैं Manish Sisodia. दिल्ली सरकार और आम आदमी पार्टी में नंबर दो का ओहदा उनका माना जाता है। दिल्ली सरकार के कम से कम 18 विभाग उनके पास है, जिनमें कई प्रमुख विभाग हैं। गृह विभाग उनके पास है, शिक्षा, वित्त मंत्रालय उनके पास है, पीडब्ल्यूडी जैसे तमाम विभाग उनके पास है। सत्येंद्र जैन के बाद गिरफ्तार होने वाले वे दिल्ली के दूसरे मंत्री हैं और सिसोदिया ही दिल्ली की सरकार चलाते हैं, क्योंकि केजरीवाल अक्सर पार्टी विस्तार में व्यस्त रहते हैं। अब सिसोदिया की गिरफ्तारी से केजरीवाल एक तरह से दिल्ली में बंध जाएंगे। दरअसल ये दोनों अरविंद केजरीवाल और Manish Sisodia एनजीओ परिवर्तन के समय से ही एक दूसरे को जानते हैं और एक दूसरे के साथ हैं। Manish Sisodia की गिरफ्तारी पर हमारे सहयोगी शरद शर्मा ने बात की है आम आदमी पार्टी की विधायक आतिशी से, सुनिए।
आदमी पार्टी के नेता आतिशी हमारे साथ हैं। आतिशी जी, आप पहले से ही कह रहे थे गिरफ्तार होंगे, गिरफ्तार होंगे, फाइनली गिरफ्तार हो ही गए मनीष जी।
देखिए, ये तो बिल्कुल साफ था, जब से ये केस एक्साइज पॉलिसी वाला सामने आया है, ये बिल्कुल साफ है कि भारतीय जनता पार्टी की मंशा थी कि वो Manish Sisodia जी को गिरफ्तार करना चाहते हैं। एक साल की इन्वेस्टिगेशन के बाद भी उन्हें Manish Sisodia जी पर भ्रष्टाचार का वो एक पैसे का आरोप नहीं साबित कर पाए, तो उन्हें कोई ना कोई बहाना तो बनाना ही था।
हम्म।
क्योंकि देखिए, ये मामला एक्साइज पॉलिसी का नहीं है, ये मामला CBI और ED की जांच का नहीं है, ये मामला आम आदमी पार्टी की और अरविंद केजरीवाल की बढ़ती हुई लोकप्रियता का है और उस लोकप्रियता से जो भारतीय जनता पार्टी को डर लगता है उसकी वजह से Manish Sisodia जी की गिरफ्तारी हुई है।
लेकिन कुछ तो CBI को मिला होगा ना, क्योंकि अभी तक नहीं मिला था तो चार्जशीट में नाम नहीं आया था, अब शायद मिल गया हो, इस वजह से गिरफ्तारी कर ली है, क्योंकि कोर्ट में भी तो उनको स्टैंड करना है।
देखिए, मैं आपको आज की तारीख को आप नोट कर लीजिए, आप भी यही हैं, हम भी यही हैं। मैं आज पूरे देश के सामने दावा करके कह सकती हूं कि ये केस जिस दिन पे ट्रायल पर जाएगा, CBI एक रुपए के भी भ्रष्टाचार का आरोप साबित नहीं कर पाएगी Manish Sisodia पे। मैं आज की तारीख में पूरे देश के सामने ये दावा कर रही हूं।
तो क्या केवल कोर्ट में लड़ेंगे या सड़क पे भी लड़ेंगे?
देखिए, इस लड़ाई को हम कोर्ट में भी लड़ेंगे, सड़क पर भी लड़ेंगे, लेकिन देखिए, ये लड़ाई सिर्फ Manish Sisodia के अरेस्ट की नहीं है, ये एक सच्चाई की लड़ाई है, ये एक तानाशाही के खिलाफ आवाज उठाने की लड़ाई है। आज भारतीय जनता पार्टी को लगता है कि वो पावर में है तो वो किसी को भी दबा सकते हैं, लेकिन आज उन्होंने एक Manish Sisodia को अरेस्ट किया है तो हजार Manish Sisodia पैदा होंगे जो इस देश के बच्चों को अच्छा भविष्य देने के लिए काम करेंगे।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। दिल्ली से कैमरा पर्सन पूजा आर्य के साथ मैं शरद शर्मा, NDTV India.
Manish Sisodia की गिरफ्तारी के बाद बीजेपी की तरफ से भी प्रतिक्रिया सामने आई। बीजेपी प्रवक्ता संबित पात्रा ने ट्वीट किया और लिखा, Manish Sisodia विश्व के पहले शिक्षा मंत्री हैं जिन्हें शराब घोटाले में गिरफ्तार किया गया है। स्कूल जो हिंदुस्तान के भविष्य को गढ़ता है, उस स्कूल के सामने शराब के ठेके खोले जा रहे हैं और उससे कमीशन लिया जा रहा था। अरविंद केजरीवाल, आप हमारे देश के बच्चों के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। और चलिए अब सुनते हैं कि इस पूरे मामले पर कांग्रेस नेता राशिद अल्वी ने क्या कुछ कहा।
लगता है कि डेमोक्रेसी खत्म हो चुकी है, देश में तानाशाही है, तमाम एजेंसी सरकार के दबाव में काम कर रही है, विपक्ष को खत्म कर देना चाहती है। ये दुर्भाग्यपूर्ण है। डेमोक्रेसी के लिए सारे विपक्ष को एक साथ आना होगा और भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से और प्रधानमंत्री से बड़े अदब के साथ कहना चाहूंगा, इस गलतफहमी में मत रहिए कि हमेशा सत्ता आपके पास रहेगी।
उधर समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव का भी ट्वीट सामने आया। उन्होंने लिखा कि Manish Sisodia की गिरफ्तारी ने यह साबित कर दिया है कि बीजेपी सरकार 2024 से पहले ही अपनी हार मान चुकी है, इसलिए अलग-अलग प्रदेशों में विपक्षी सियासी शक्तियों को झूठे मुकदमों में फंसा रही है, लेकिन संघर्षशील लोग जेल जाने से नहीं डरते। सच को भला कब तक गिरफ्तार रखा जा सकता है।
पंजाब के बजट सत्र के मुद्दे पर अब सुप्रीम कोर्ट में पंजाब सरकार पहुँच चुकी है। आज सुप्रीम कोर्ट में जल्द सुनवाई की मांग कर सकती है पंजाब सरकार। राज्यपाल के खिलाफ अब सुप्रीम कोर्ट पहुँच चुकी है पंजाब सरकार। 22 फरवरी को पंजाब कैबिनेट ने गवर्नर को चिट्ठी लिखी थी। बजट सत्र बुलाने के लिए गवर्नर को यह चिट्ठी लिखी गई थी। अब तक राज्यपाल ने बजट सत्र को लेकर कोई जवाब नहीं दिया है और इसी मामले को लेकर अब सुप्रीम कोर्ट पहुँच चुकी है पंजाब सरकार। ज्यादा जानकारी हमारे सहयोगी आशीष भार्गव हमें देंगे। आशीष, क्या ये पूरा मामला है?
पंजाब सरकार एक बजट सत्र चलाना चाहती है, लाना चाहती है सदन आ, सदन में, और उसके लिए राज्यपाल को चिट्ठी पंजाब सरकार ने 22 फरवरी को लिखी थी। लेकिन 23 फरवरी को राज्यपाल की तरफ से कहा गया कि वो इस पर कानूनी राय ले रहे हैं और उसके बाद वो डिसाइड करेंगे। तो यहाँ पर पंजाब सरकार का ये कहना है कि ये संविधान ने जिम्मेदारी दी है राज्य सरकार को कि वो कब सदन बुलाए, और इसके लिए राज्यपाल को सिर्फ इंटीमेट करना होता है। राज्यपाल के पास इससे ज्यादा अधिकार नहीं है। ये सेटल कानून है, पहले से तय कानून है और संविधान में स्थिति साफ है, इसलिए वो सुप्रीम कोर्ट पहुंचे हैं और वो ये मांग कर रहे हैं यहाँ पर कि ये व्यवस्था करे सुप्रीम कोर्ट के राज्य सरकार जब चाहे, जिस तारीख को चाहे, उस पर वो बजट सत्र बुला सकती है। तो आज सूत्र बता रहे हैं कि जल्द सुनवाई की मांग भी पंजाब सरकार की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में की जा सकती है। जी।
जी, शुक्रिया आपका आशीष इस तमाम जानकारी के लिए। तो राज्यपाल के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट पहुँच चुकी है पंजाब सरकार और 22 फरवरी को पंजाब कैबिनेट ने गवर्नर को चिट्ठी लिखी थी, लेकिन उसका कोई जवाब उन्हें नहीं मिला। बजट सत्र को लेकर यह पूरा विवाद है और ये विवाद अब सुप्रीम कोर्ट पहुँच चुका है। आज मेघालय और नागालैंड में मतदान हो रहा है। आपको बता दें कि यहां की 60 सीटों में से दोनों जगह उनसठ उनसठ सीटों पर वोटिंग जारी है। बात अगर मेघालय की करें तो यहां के पूर्व मंत्री और यूडीपी के उम्मीदवार एचडीआर लिंगदोह के निधन की वजह से शिलोंग सीट पर मतदान टल गया है। सुबह सात बजे से ही वोटिंग शुरू हो गई है, जो शाम चार बजे तक चलेगी। यहां इस बार सभी पार्टियों ने अकेले चुनाव लड़ने का फैसला किया है। बीजेपी और कांग्रेस सभी सीटों पर चुनाव लड़ रही है। वहीं एनपीपी ने सत्तावन और टीएमसी ने अट्ठावन सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे हैं।
मेघालय में सुबह के सात बजे से मतदान शुरू हो चुका है। हम मेघालय के तुरा में है, जो कि गारो हिल क्षेत्र का सबसे बड़ा शहर है और यहाँ पे तुरा में वालबागरे लोअर प्राइमरी स्कूल है। ये इसी पोलिंग स्टेशन से हम अभी रिपोर्ट कर रहे हैं। इसी पोलिंग स्टेशन में कुछ देर बाद राज्य के मुख्यमंत्री कॉनराड संगमा अपना मतदान करने आएंगे। और मेघालय के चुनाव के बारे में अगर कहा जाए तो three thousand four hundred nineteen polling station है जहाँ पे आज मतदान हो रहा है। इक्कीस लाख से भी ज़्यादा वोटर है और इन इक्कीस लाख वोटर में महिला वोटर पुरुष वोटर से ज़्यादा हैं। और सुबह से ही हमने देखा है कि लोग निकल के आए हैं घरों से, लंबी कतारों में खड़े हैं। जो साठ विधानसभा क्षेत्र हैं मेघालय में, मगर आज उनसठ विधानसभा कॉन्स्टिट्यूएंसीज में ही मतदान होंगे, क्योंकि शोयोंग विधानसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी में मतदान रद्द कर दिया गया है, क्योंकि वहाँ पे एक कैंडिडेट हैं यूडीपी के एचडीआर लिंगदोह, वो कैंपेनिंग के समय उनके दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया था और इसके बाद वहाँ पे चुनाव रद्द कर दिया गया है। तो तीन सौ उनहत्तर कैंडिडेट्स हैं जिनका भाग्य निर्धारण कर रहे हैं ये भाग्य विधाता। जो नेशनल पार्टीज़ है, कांग्रेस और बीजेपी, ये दोनों नेशनल पार्टीज़ साठ और साठों साठों सीटें में अपने उम्मीदवार खड़े कर चुके हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण क्षेत्र है साउथ तुरा, जहाँ पे कि मुख्यमंत्री खुद लड़ रहे हैं, उनके विरुद्ध बीजेपी के एक कैंडिडेट हैं, तृणमूल कांग्रेस के एक यंग कैंडिडेट है।
हाँ। हाँ।
तो आप लोग ये जो इंटरेस्टिंग पोल बैटल है, इसको किस तरह से देखते हैं, वोटर्स किस तरह से देखते हैं?
ये ये तो बहुत एक्साइटिंग है और बहुत पहली बार बहुत टफ होने वाला जैसा है, बहुत कठिन होगा।
आप देख सकते हैं यहाँ पे खासी भीड़ है। अब लोगों के मन मन में बहुत उत्साह भी है ये चुनाव को लेके। जो महिला वोटर हैं वो मेघालय में बहुत महत्वपूर्ण है। और जो गारो हिल क्षेत्र है यहाँ पे चौबीस सीट है, खासी हिल्स में उनतीस सीट है और जैंतिया हिल्स में सात सीट है। मगर गारो हिल्स में जो लड़ाई है वो दोनों संगमा फैमिलीज़ के विरुद्ध है, संगमा परिवारों के बीच में है। और राजनीतिक जानकारों का ये मानना है कि ये जो गारो हिल्स का लड़ाई है इसमें जो संगमा परिवार आगे निकलेगा वही शायद आगे जाके सरकार भी बना सकती है।
उधर नागालैंड में भी आज उनसठ सीटों के लिए मतदान हो रहा है। राज्य की अकुलुतो विधानसभा सीट से बीजेपी के उम्मीदवार काझेतो किमिनी पहले ही निर्विरोध चुनाव जीत चुके हैं। ऐसे में नागालैंड में इस बार एक सौ तिरासी उम्मीदवार मैदान में हैं। इनकी किस्मत का फैसला तेरह लाख सत्रह हजार से ज्यादा वोटर्स करेंगे। चुनाव के लिए राज्य में दो हजार तीन सौ पंद्रह पोलिंग स्टेशन बनाए गए हैं और सेंट्रल फोर्सेस की पचास कंपनियों को तैनात किया गया है। दो मार्च को त्रिपुरा और मेघालय के साथ नागालैंड के भी नतीजे आने हैं। नागालैंड में इस बार बीजेपी और एनडीपीपी मिलकर चुनाव लड़ रही है, जिसमें से बीजेपी ने बीस जबकि एनडीपीपी ने चालीस उम्मीदवार मैदान में उतारे हैं। इनका मुकाबला नागा पीपल्स फ्रंट से है।
कोहिमा से लगभग 30 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है तुफिमा, वहाँ से ये ब्रॉडकास्ट कर रहे हैं और यहाँ पर हम आपको सबसे पहले दिखाएं कि जो पोलिंग है वो शुरू हो चुकी है। अब ये कॉन्स्टिट्यूएंसी बहुत इंपॉर्टेंट है इसलिए भी क्योंकि यहीं पर जो चीफ मिनिस्टर नेफ्यू रियो हैं वो अपना वोट कास्ट करेंगे। हमें बताया जा रहा है कि कुछ ही देर में वो यहाँ पर वोट कास्ट करेंगे और यहाँ पर पोलिंग शुरू हो चुकी है। अभी आपको आ, महिलाओं की आ, कतार नहीं दिख रही है, लेकिन नॉर्थ ईस्ट की जो खास बात है वो ये है कि विमेन वोटर्स हमेशा आउट नंबर करती हैं मेल वोटर्स को। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अर्ली मॉर्निंग बड़ी यहाँ पर सर्द मौसम है, उसमें भी यहाँ पर लोग आ चुके हैं।
We can't expect our leaders to bring changes. As long as you change by yourself, definitely change will come.
So what do you expect from your leaders?
Like as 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 a layman, I don't expect my leader to fulfill all my needs.
हाँ, हाँ, okay,
You know, you know, in this uh, in this demo, big democratic democratic country like India, there is rich and poor.
right, right,
We see beggars in the street of Delhi, anywhere else.
हाँ, हाँ,
They also have high expectation from Arvind Kejriwal nah, to leave them out of po- po- poverty.
हाँ, right.
Likewise, everywhere there is uh, yeah, yeah, yeah.
There are certain expectations, but you don't expect them. Okay. तो अब इसमें देखिए यहाँ पर नागालैंड में कई मुद्दे बड़े हैं। सबसे नागा पॉलिटिकल इशू का जो मुद्दा है, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ ने प्रॉमिस किया है कि वो इन तमाम नागा पॉलिटिकल इशू जो है उसको पूरा करेंगे। साथ ही अब देखिए पीस, डेवलपमेंट, मिलिटेंसी, इंसर्जेंसी, इनको कम करने का भी जो है वादा किया गया है कई लोगों द्वारा। यहाँ का ये ट्रेडिशन है नॉर्थ ईस्ट का कि जो लोकल चर्च का पैस्टर होता है वो वहाँ आकर सबसे पहले प्रेयर करता है और उसके बाद ही पोलिंग शुरू होती है। देखना ये बाकी है कि किस तरीके से आज नागालैंड वोट करता है। आ, ये साठ सीटें हैं यहाँ पर, लेकिन 59 सीट्स पर ये आज का मुकाबला है। एक सीट पर बीजेपी कैंडिडेट अनअपोज्ड ऑलरेडी जीत चुका है। देखना ये होगा कि चुनाव के क्या नतीजे आते हैं और किस तरीके से 2024 के पहले नॉर्थ ईस्ट का बैटल नजर आता है। कोहिमा में अपने कैमरा सहयोगी संजय चक्रवर्ती के साथ वेदांत, NDTV India.
2024 के चुनाव से पहले विपक्षी दलों को एकजुट करने के प्रस्ताव के साथ कांग्रेस का रायपुर महाधिवेशन रविवार को खत्म हो गया। कांग्रेस ने अपने राजनीतिक प्रस्ताव में विपक्ष को एकजुट करने के अलावा कांग्रेस को मजबूत करने के लिए एक और भारत जोड़ो यात्रा करने का भी फैसला लिया। राहुल गांधी के नेतृत्व में ये यात्रा बरसात के बाद शुरू होगी, पूर्वोत्तर राज्यों से पश्चिमी राज्यों की ओर जाएगी।
रायपुर अधिवेशन की समाप्ति के बाद से ही एक और यात्रा की चर्चा तेज हो गई है। कांग्रेस भारत जोड़ो यात्रा की चर्चाओं को थमने नहीं देना चाहती। इस बार ये यात्रा राहुल गांधी पूरब से पश्चिम की ओर करेंगे।
चर्चा तो चल ही रही है, आपको अभी जयराम रमेश जी ने भी बताया। तो चर्चा जब पूर्ण होगी उस पर जो निष्कर्ष निकलेगा वो आपको ज़रूर मालूम पड़ेगा। लेकिन जो कांग्रेस अध्यक्ष हमें कार्यक्रम देंगे, हम कांग्रेस के सिपाही बिल्कुल चौबीसों घंटे तैयार हैं, पसीना और खून बहाने को भी तैयार हैं।
तो क्या ये रास्ता पूरब से लेकर पश्चिम तक होगी?
चर्चा में है, चर्चा में बिल्कुल है।
क्या ये यात्रा जो है 2024 के चुनाव के पहले होगी?
जाहिर सी बात है, अगर चर्चा में है तो अभी के लिए ही है।
सरकार की सोच के बारे में आज आपको बताना चाहता हूं।
कांग्रेस के इस अधिवेशन में राहुल ने अपने भाषण में बीजेपी सरकार पर चीन के सामने घुटने टेकने का आरोप लगाया।
कुछ दिन पहले इंटरव्यू में कुछ दिन पहले इंटरव्यू में एक मंत्री ने कहा कि चाइना की इकोनॉमी हिंदुस्तान की इकोनॉमी से बड़ी है, तो हम उनसे कैसे लड़ सकते हैं? चाइना की इकोनॉमी हिंदुस्तान की इकोनॉमी से बड़ी है तो हम उनसे कैसे लड़ सकते हैं? जब अंग्रेज हम पर राज करते थे, क्या उनकी इकोनॉमी हमारी इकोनॉमी से छोटी थी? इसका मतलब जो आपसे शक्तिमान है उससे आप लड़ो ही मत, जो आपसे कमजोर है उसी से लड़ो। इसको कायरता कहा जाता है।
हमें केवल चलते रहना है। हमारी कई पीढ़ियां इसी रास्ते पर चलती रही और आगे भी चलते रहेंगे।
वहीं कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने बेरोजगारी और अमीर गरीब की बढ़ती दूरियों को लेकर के सरकार को आड़े हाथों लिया।
इसीलिए देश में जिस चिंताजनक स्तर पर गैर बराबरी बढ़ रही है, उसका बहुत खतरनाक संकेत मिल रहा है। अमीर और अमीर हो रहा है, जबकि गरीब और गरीब बन रहा है। गांव और शहरों के बीच खाई गहरी होती जा रही है। मैं आपको बोलना चाहता हूं कि एक मजबूत कांग्रेस से ही एक बुलंद भारत बन सकता है। मजबूत कांग्रेस, मजबूत कांग्रेस।
हमें अपना संगठन बनाना है, ब्लॉक तक बनाना है, नए लोगों को जोड़ना है, लेकिन ये कर्मकांड नहीं होना चाहिए, ये प्रस्ताव कागज पे नहीं रहना चाहिए।
कांग्रेस ने अपने राजनीतिक प्रस्ताव में समान विचार वाले राजनीतिक दलों को एक साथ लेकर के चलने की बात कही है, यानी 2024 के पहले विपक्षी दलों का एक मोर्चा बन सकता है।
इसको करने के लिए हम सबकी जिम्मेदारी बनती है। हमसे उम्मीदें हैं, ये उम्मीद है कि हम एकजुट हों, कि जितनी भी पार्टियां हैं, जितने भी दल हैं, जितने भी लोग हैं जिनकी विचारधारा इनसे विपरीत है, वो आगे आए, एकजुट होकर लड़ें।
सबसे उम्मीद है, लेकिन सबसे ज्यादा उम्मीद कांग्रेस पार्टी से है आज।
इस साल होने वाले विधानसभा चुनाव और अगले साल के लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस देश भर में बड़े स्तर पर जनसंपर्क कार्यक्रम चलाएगी। रायपुर अधिवेशन में कांग्रेस ने भविष्य का प्रोग्राम तय किया है। समान विचारधारा वाले दलों के साथ 2024 के पहले गठबंधन किया जाएगा और भारत जोड़ो यात्रा की सफलता के बाद हाथ से हाथ जोड़ो यात्रा की अगली कड़ी पूरब से पश्चिम की ओर होगी, इसी साल होगी, विधानसभा चुनाव से पहले होगी, ताकि उसका जो मोमेंटम है वो 2024 के लोकसभा चुनाव तक जारी रहे। रायपुर से जुल्फिकार अली और करण पात्रा के साथ मनोरंजन भारती, NDTV India के लिए।
गैंगस्टर गंभीर रूप से घायल। नमस्कार, Good Morning India में स्वागत है आपका। मैं हूं ताबिश हुसैन। दिल्ली के आबकारी नीति घोटाला मामले में गिरफ्तार किए गए दिल्ली के उप मुख्यमंत्री Manish Sisodia को आज दिल्ली के Rouse Avenue कोर्ट में पेश किया जाएगा। इनकी पेशी दोपहर दो बजे होनी है, जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए भी हो सकती है। वहीं आज अगर आप देखें तो सिसोदिया की गिरफ्तारी के विरोध में आम आदमी पार्टी देश भर में प्रदर्शन कर रही है। दिल्ली में बीजेपी मुख्यालय के बाहर आम आदमी पार्टी के नेता और कार्यकर्ता प्रदर्शन करेंगे और इस बीच कल संजय सिंह, गोपाल राय समेत जो आम आदमी पार्टी के नेता और कार्यकर्ता हिरासत में लिए गए थे, आज उन्हें दिल्ली पुलिस छोड़ देगी। और इन्हें आपको बताएं, कल CBI दफ्तर के आसपास प्रदर्शन के दौरान हिरासत में लिया गया था। जब पूछताछ के लिए Manish Sisodia वहां पर पहुंचे थे, तब आम आदमी पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं, नेता हैं, वहां पर प्रदर्शन भी कर रहे थे, जिसके बाद इनको हिरासत में ले लिया गया था। कल CBI के CBI ने कैमरे के सामने करीब आठ घंटे तक जो है Manish Sisodia से पूछताछ की, जिसके बाद उनको गिरफ्तार कर लिया गया। और CBI ने कहा कि पूछताछ में सहयोग नहीं कर रहे थे वो और सवालों के सही जवाब वो नहीं दे रहे थे। सिसोदिया को रात भर CBI के लॉकअप में ही रखा गया और इस गिरफ्तारी को आम आदमी पार्टी ने लोकतंत्र के लिए काला दिन बताया है। आम आदमी पार्टी ने कहा कि ये पूरी स्क्रिप्ट जो है वो बीजेपी के मुख्यालय में लिखी गई और जांच एजेंसियां बीजेपी की इकाई के तौर पर काम कर रही हैं। वहीं बीजेपी के प्रवक्ता संबित पात्रा ने कहा कि आबकारी नीति को मंत्रियों के सामने रखने से पहले आम आदमी पार्टी ने शराब माफिया तक पहुंचाया, जिससे शराब माफिया अपने फायदे की नीतियों को अपना ले और हानि के विषय को बदल दिया जाए। तो ये पूरा मामला था जो एक सियासी रूप से एक बड़ा मुद्दा भी बना। उसके बाद Manish Sisodia को जो है वो लंबी पूछताछ के बाद गिरफ्तार किया। तो क्या बड़ी बातें इस मामले को लेकर रही हैं और आज किन चीजों पर आपकी भी नजर रहनी चाहिए वो आपको बताते हैं। Manish Sisodia की गिरफ्तारी के बाद Rouse Avenue कोर्ट में उनकी पेशी आज होनी है और ये पेशी करीब दो बजे के आसपास जो है वो हो सकती है। और आबकारी नीति घोटाला मामले में जो है इनकी गिरफ्तारी हुई है। जैसे कि हमने आपको बताया, इस मामले की जो है जांच CBI भी कर रही है और CBI ने ही कल इनको लंबी पूछताछ के बाद गिरफ्तार किया। आठ घंटे तक Manish Sisodia से जो है पूछताछ CBI ने की। दूसरी बार इनको पूछताछ के लिए बुलाया गया था और सुबह जब वो पहुंचे तो कार्यकर्ताओं के साथ, हालांकि आम आदमी पार्टी पहले से ही इसका अंदाजा जो है वो लगा रही थी, अंदेशा कि इनको गिरफ्तार किया जा सकता है, और वैसा ही हुआ कल। पूछताछ में सिसोदिया ने सहयोग नहीं किया, ये CBI की तरफ से कहा गया और लंबा वक्त काफी लगा इस पूछताछ में। आपने देखा, जैसे कि हमने बताया, आठ घंटे तक इनसे कल पूछताछ की गई करीब करीब, और सवालों के जवाब वो नहीं दे रहे थे Manish Sisodia. CBI का ये भी कहना था, सहयोग नहीं कर रहे थे और सवालों के जवाब जो उनसे सवाल पूछे गए थे वो ठीक से वो नहीं दे रहे थे। और आम आदमी पार्टी का इसको लेकर क्या कहना है वो भी आप देखिए। आम आदमी पार्टी इसको लोकतंत्र के लिए काला दिन बता रही है Manish Sisodia की गिरफ्तारी को, क्योंकि आम आदमी पार्टी के एक अहम नेता हैं ये, दिल्ली के उप मुख्यमंत्री हैं और बड़ी जिम्मेदारी इनके ऊपर है दिल्ली सरकार के अंदर अगर आप देखें तो। गिरफ्तारी के विरोध में देश भर में आम आदमी पार्टी की तरफ से जो है वो प्रदर्शन किया जाएगा। न सिर्फ दिल्ली में और जगहों पर भी आम आदमी पार्टी के नेता कार्यकर्ता जो है इसके विरोध में प्रदर्शन की तैयारी कर रहे हैं। उधर ये सब कमीशन के लिए हुआ, बीजेपी का ये कहना है। तमाम तरह के आरोप जो है बीजेपी की तरफ से इस आबकारी नीति को, इस पॉलिसी को लेकर लगाए गए। और यहाँ पर बीजेपी का ये भी कहना है कि शराब माफियाओं से आम आदमी पार्टी की मिली भगत थी, जिसके तहत ये जो पॉलिसी थी इसको लाया गया और उनको जो फायदा पहुंचाया गया और दिल्ली सरकार को जो है रेवेन्यू में इसके इसकी वजह से नुकसान हुआ। उधर आम आदमी पार्टी ने स्कूल के सामने शराब के ठेके खोले। आपको बताएं कि जो नई शराब पॉलिसी लाई गई थी उसके अंदर प्राइवेट दुकानें जो थी वो खुली थी। इसको लेकर ये भी एक बड़ा सवाल उठा था कि कहां कहां उनको खोल दिया गया, ये एक बड़ी चर्चा का विषय जो है वो रहा था। तो ये एक बड़ा मामला है जिसमें दिल्ली के जो उप मुख्यमंत्री हैं Manish Sisodia, उनको गिरफ्तार किया गया है और जैसे कि हमने बताया कि आज उनको कोर्ट में पेश किया जाना है। और इस गिरफ्तारी के बाद से ही जो आम आदमी पार्टी है वो कल से ही इसको लेकर जगह-जगह पर उनके नेता जो है विरोध भी जता रहे थे और आज भी एक बड़े स्तर पर विरोध प्रदर्शन की तैयारी आम आदमी पार्टी की तरफ से इसको लेकर की जा रही है। तो ये एक ऐसा मामला है जिसमें आम आदमी पार्टी और बीजेपी आमने सामने हैं। बीजेपी की तरफ से संगीन आरोप इसको लेकर आम आदमी पार्टी पर और न सिर्फ उनके नेताओं पर लगाए जा रहे हैं। तो अब आप देखिए कि अब तक इस मामले में कई गिरफ्तारियां हुई हैं। जो बड़े नाम अब तक गिरफ्तार हुए हैं उसमें एक तो Manish Sisodia का नाम है जो दिल्ली के उप मुख्यमंत्री हैं, दूसरा विनय नायर का नाम आपने काफी सुना होगा, जो कि आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता हैं। ये उन लोगों में हैं जो अब तक इस मामले में गिरफ्तारी जिनकी हो चुकी है। एक और नाम समीर महेंद्रू का है, जो कि शराब विक्रेता हैं, इनकी गिरफ्तारी जो है इस मामले में हुई है। बुची बाबू हैं जो कि बीआरएस के, के जो नेता हैं, कविता, उनके पूर्व सीए ये हैं। तो एक साउथ कनेक्शन भी इसमें जो है वो जोड़ा गया। ये हम आपको बताएंगे आगे कि ये किस तरह से इससे मामले से जुड़ रही है बात। उधर राघवन जो कि वाईएसआरसीपी के सांसद के बेटे हैं, इनको भी जो है इसमें अब तक जो गिरफ्तारियां हुई हैं उसमें इनका नाम भी शामिल है। और आखिर में सबसे बड़ा नाम जो इसमें है वो उप मुख्यमंत्री दिल्ली के Manish Sisodia, जिनको कल लंबी पूछताछ के बाद CBI ने गिरफ्तार किया है और आज उनको कोर्ट में पेश किया जाना है। अब आप देखिए कि इस मामले में जो आरोप प्रत्यारोप हैं वो क्या हैं। बीजेपी इस पर यह कहती है कि आम आदमी पार्टी सरकार ने शराब नीति जो है वो वापस क्यों ली, अगर ये इसमें कोई खामी नहीं थी, कोई इसमें आ, आ, जो है भ्रष्टाचार नहीं हुआ, तो फिर आम आदमी पार्टी ने इसको वापस क्यों लिया। इस पर आम आदमी पार्टी का यह कहना है कि शराब नीति जो है वो एलजी ने वापस ली है, हमने इसको वापस नहीं लिया है। आम आदमी पार्टी के नेता शराब नीति को लेकर जो है अपनी बातें रखते रहे कि ये एक बड़े बदलाव के लिए थी और बहुत जरूरी ये नीति थी। उधर बीजेपी का क्या कहना है कि शराब लाइसेंस से आम आदमी पार्टी ने पैसे बनाए, भ्रष्टाचार का आरोप सीधा सीधा इस पॉलिसी को लेकर, आबकारी नीति जो है इसको लेकर बीजेपी आम आदमी पार्टी पर लगाती रही है। उसमें से एक आरोप ये भी है। और आम आदमी पार्टी इस पर कहती है कि अगर दस हजार करोड़ का घोटाला हुआ तो फिर वो पैसे कहाँ हैं, अगर घोटाला किया गया तो फिर वो उन पैसों का लिंक जो है वो बताया जाए कि वो पैसे आखिर हैं कहाँ जिसके घोटाले की बात बीजेपी कर रही है। बीजेपी का यह भी कहना है कि शिक्षा मंत्री नहीं शराब मंत्री हैं Manish Sisodia. आपको बताएं कि जो एजुकेशन है, शिक्षा है, उसके क्षेत्र को में जो काम किया है आम आदमी पार्टी, उसको लेकर अलग अलग राज्यों में भी प्रचार करती रही है। इसलिए Manish Sisodia की गिरफ्तारी को भी वो जो है बढ़ चढ़कर उसके उसको लेकर आवाज उठा रहे हैं। और इस पर भी बीजेपी का ये आरोप है कि वो शिक्षा मंत्री नहीं शराब मंत्री हैं, क्योंकि उसको लेकर ही आरोप जो है Manish Sisodia पर लगे हैं। सिसोदिया को उनके काम के लिए नोबेल पुरस्कार मिलना चाहिए, ये आम आदमी पार्टी का कहना है कि उन्होंने बच्चों के लिए जो है बहुत अच्छा काम किया है, स्कूल जो है वो बहुत सुधारे हैं उन्होंने, और उनके काम के लिए उनको नोबेल पुरस्कार मिलना चाहिए। हालांकि बीजेपी इसको लेकर भी हमलावर है आम आदमी पार्टी पर, उनका कहना है कि वो शराब मंत्री हैं शिक्षा मंत्री से ज्यादा। उधर बीजेपी का यह कहना है कि नाटक करना जो है वो छोड़ना चाहिए आम आदमी पार्टी को और CBI के सवालों के जवाब उनको देने चाहिए। ये भी एक बड़ा आरोप है जो बीजेपी लगाती रही है कि जो आबकारी नीति से जुड़े हुए सवाल आम आदमी पार्टी से पूछे जाते हैं उनका वो जवाब नहीं देते हैं और दूसरी बातों पर अपनी बात रखते रहते हैं। इधर आम आदमी पार्टी इस पर क्या कहती है, केजरीवाल से बीजेपी जो है वो डरी हुई है और आम आदमी पार्टी को वो खत्म करना चाहते हैं और एजेंसियों के गलत इस्तेमाल का आरोप आम आदमी पार्टी इसी तरह जो है वो लगाती रही है। और यहाँ अब यहाँ पर दिल्ली के उप मुख्यमंत्री तक जो है वो इस मामले में गिरफ्तार हो चुके हैं। तो जाहिर है ये एक बड़ा जो है सवाल भी है और आरोप भी आम आदमी पार्टी की तरफ से जो वो लगाते रहे हैं। अब Manish Sisodia क्यों अहम है ये तो आप जानते हैं, दिल्ली के उप मुख्यमंत्री हैं। इसके अलावा कई जिम्मेदारियां हैं उनके ऊपर दिल्ली सरकार के अंदर। अरविंद केजरीवाल के सबसे भरोसेमंद साथी तो वह हैं ही, दिल्ली के उप मुख्यमंत्री हैं, शिक्षा मंत्री हैं। इसके अलावा बड़ी सारी जिम्मेदारियां Manish Sisodia के पास हैं। दिल्ली सरकार और आम आदमी पार्टी में नंबर दो का ओहदा इनके पास है और <clears throat> इनके द्वारा जो किया हुआ काम है उसको लेकर आम आदमी पार्टी प्रचारित भी करती रहती है, जैसे कि स्कूलों की बात हमने आपको बताई। उधर दिल्ली सरकार के अट्ठारह विभाग इनके पास हैं, जिसमें से वित्त भी शामिल है, जिसपे बजट को लेकर भी अब सवाल यह है कि दिल्ली का जो बजट है वो कैसे पेश होगा और कौन उसको पेश करेगा। यहाँ पर जो विभाग है इनके पास वो भी आप देखिए, गृह विभाग इनके पास है, शिक्षा है, वित्त है, पीडब्ल्यूडी जैसे जो अहम विभाग हैं इसकी जिम्मेदारी Manish Sisodia के ऊपर है। और अब इनकी गिरफ्तारी के बाद ये सवाल भी काफी अहम हो जाता है कि इन सब का जो काम है वो कैसे अब होगा आम आदमी पार्टी में या दिल्ली सरकार में, सबको कौन अब देखेगा। उधर सत्येंद्र जैन के बाद गिरफ्तार होने वाले दिल्ली सरकार के दूसरे मंत्री हैं और सत्येंद्र जैन को भी लेकर आम आदमी पार्टी जो है उनके मंत्रालय, उनके काम को लेकर भी प्रचारित काफी करती रही। अब उसके बाद Manish Sisodia की गिरफ्तारी यहां पर हो गई है, तो दो अहम मंत्री जो हैं वो गिरफ्तार हो चुके हैं। उधर सिसोदिया ही जो दिल्ली सरकार है उसको केजरीवाल के पार्टी विस्तार में वो केजरीवाल व्यस्त रहते हैं और सिसोदिया ही दिल्ली सरकार की जो अहम काम है, अहम जिम्मेदारियां हैं उनको देखते हैं। आप इनको देखते भी रहते हैं अलग अलग मुद्दों पर यही बढ़ चढ़कर अपनी राय रखते हैं, अपनी बात रखते हैं। उधर सिसोदिया की गिरफ्तारी से के, दिल्ली से केजरीवाल बन जाएंगे, क्योंकि जाहिर है अगर ये नंबर दो हैं तो इनके जेल जाने के बाद जो इनकी जिम्मेदारियां हैं वो आखिर कौन संभालेगा। क्या वो केजरीवाल के जिम्मे आ जाएंगी और वो दिल्ली में उनको ज्यादा वक्त देना पड़ेगा, क्योंकि आम आदमी पार्टी अपने विस्तार को भी देख रही है कई और राज्यों में जहां पर विधानसभा चुनाव होने वाले हैं वहां पर भी अपनी तैयारियां करती हुई वो नजर आई थी। उधर एनजीओ परिवर्तन के समय से ही केजरीवाल और सिसोदिया साथ रहे हैं। जब आंदोलन में शामिल थी ये लोग तब से ही इन लोगों का साथ रहा है, उससे भी पहले से। और अब दिल्ली में जो सरकार है आम आदमी पार्टी की उसमें भी अरविंद केजरीवाल और Manish Sisodia, इनको नंबर एक नंबर दो जो है वो माना जाता है और इसलिए ही काफी अहम है Manish Sisodia, जिनकी गिरफ्तारी के बाद अब दिल्ली सरकार का कामकाज कैसे होगा उसको लेकर भी अब सवाल जो है वो बड़े हो गए हैं। तो ये काफी अहम अब हो जाता है कि कैसे काम अब होगा दिल्ली सरकार के अंदर, क्योंकि जैसे कि हमने आपको बताया अठारह विभाग इनके पास हैं, जिसमें काफी महत्वपूर्ण ऐसे विभाग हैं जो कि जिनकी जिम्मेदारी इनके जिम्मे थी।
दिल्ली के उप मुख्यमंत्री Manish Sisodia की गिरफ्तारी के ठीक अगले दिन सुबह सुबह आम आदमी पार्टी के दफ्तर पर किस तरह की तस्वीर है ये दिखाने की मैं कोशिश कर रहा हूं। आम आदमी पार्टी दफ्तर पर सुबह से ही भारी पुलिस बंदोबस्त दिखाई दे रहा है। ये देखिए, हालांकि इसका एक कारण ये भी हो सकता है कि आम आदमी पार्टी ने आज प्रोटेस्ट बुलाया हुआ है, बीजेपी मुख्यालय का घेराव आम आदमी पार्टी करेगी, तो उससे पहले सुबह सुबह ही, वैसे आमतौर पर इससे पहले भी जब प्रोटेस्ट हुए हैं तो पुलिस का अरेंजमेंट तो होता है, लेकिन सुबह सुबह ही इस तरह से तैनाती पुलिस की नहीं दिखाई देती है और इतनी ज़्यादा तैनाती जो है ये तो बिल्कुल ही नहीं दिखाई देती। ये संभव है कि पुलिस को ये आशंका हो कि Manish Sisodia की गिरफ्तारी हुई है तो आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता उग्र हो सकते हैं, बड़ी संख्या में आ सकते हैं। ये देखिए वज्रवाहन, और ये देखिए ये इधर वाटर कैनन भी खड़ी है, ये डीटीसी की बस भी खड़ी है लोगों को डिटेन करने के लिए। अगर कार्यकर्ता उग्र होते हैं और बात नहीं मानते तो डिटेन करने के लिए डीटीसी की बसों का भी इंतज़ाम है। असल में ये आईटीओ से आ रही रोड है और इसी रोड पर 300-400 मीटर आगे जाकर बीजेपी का हेडक्वार्टर है और ये तो आम आदमी पार्टी का हेडक्वार्टर है ही। तो जो भी बीजेपी के खिलाफ आम आदमी पार्टी का प्रोटेस्ट होता है वो लगभग लगभग मान के चलिए उनके अपने ऑफिस से निकल के कुछ कदमों पर ही पुलिस रुकवा देती है ताकि बीजेपी के हेडक्वार्टर तक आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता ना पहुंचे और कोई भिड़ंत की स्थिति ना बने दोनों पार्टियों में। तो ये थी तस्वीर Manish Sisodia की गिरफ्तारी से अगले दिन की सुबह सुबह की। दिल्ली से मैं शरद शर्मा, NDTV India.
तो आपने देखा शरद आज की तस्वीर दिखा रहे थे कि किस तरह से Manish Sisodia की गिरफ्तारी के बाद जो आम आदमी पार्टी की तरफ से इसको लेकर विरोध प्रदर्शन का ऐलान किया गया है, उसी सिलसिले में किस तरह से सुरक्षा के बंदोबस्त किए गए हैं, पुलिस ने इंतजामात किए हैं। और ये और कुछ तस्वीरें आप देखिए कैसे, क्योंकि प्रदर्शन अगर होगा तो सड़क पर आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता होंगे, तो उस स्थिति को देखते हुए ये जो है इंतजाम यहाँ पर किए गए हैं। Manish Sisodia को आज Rouse Avenue Court में उनको पेश किया जाएगा और दो बजे के आसपास उनकी ये पेशी हो सकती है। और उसको लेकर ही क्योंकि काफ़ी बड़ा नाम है दिल्ली सरकार में Manish Sisodia और आम आदमी पार्टी इसको लेकर कई सारे आरोप भी लगा रही है और इसको लोकतंत्र के लिए काला दिन आम आदमी पार्टी की तरफ से कहा जा रहा है। उधर बीजेपी का जो आबकारी पॉलिसी थी उसको लेकर कई सारे आरोप उनके हैं और इस गिरफ्तारी के बाद और ज़्यादा उनको भी बल मिला है और वो अपने आरोपों को लेकर और अब हमलावर है आम आदमी पार्टी पर और उनके मंत्रियों पर।
लेकिन इस बीच आज जो प्रदर्शन होने वाला है आम आदमी पार्टी का, वो भी देखना होगा कि कैसे ये हो पाता है और कैसे आम आदमी पार्टी के नेता कार्यकर्ता इस प्रदर्शन में शामिल होते हैं। शरद हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़ गए हैं, उनके पास चलते हैं। शरद, अब से आपने जो तस्वीरें दिखाई, हमने देखा किस तरह से इंतजाम जो है इसको लेकर किए गए हैं। अब ये थोड़ा बताइए कि कहाँ कहाँ पर ये प्रदर्शन जो है वो किया जाएगा, क्या तैयारी है आम आदमी पार्टी की इसको लेकर, और दूसरा जो अहम सवाल ये है कि जो बड़ी जिम्मेदारियां Manish Sisodia के ऊपर थीं उनको कौन संभालेगा? चलिए, शरद तक आवाज ठीक से नहीं पहुंच पा रही है, फिर से उनसे संपर्क करने की कोशिश करेंगे।
मैं भी आम आदमी पार्टी दफ्तर के बाहर ही हूं और थोड़ी देर पहले जो रिपोर्ट दिखाई थी उससे ज्यादा अब डिप्लॉयमेंट पुलिस का हो गया है।
जी जी।
अच्छा खासा भारी डिप्लॉयमेंट इससे पहले आम आदमी पार्टी हेडक्वार्टर पर कभी नहीं देखा गया। पुलिस भी तैनात है, पुलिस के साथ पुलिस की गाड़ियां भी तैनात हैं, डिटेन करने के लिए लोग भी हैं, वाटर कैनन भी है। सड़क के एक तरफ भी जो है सुरक्षा बल नजर आ रहा है, दूसरी तरफ सड़क के देखेंगे तो और सुरक्षा बल है यहाँ पर। असल में आम आदमी पार्टी का हेडक्वार्टर तो यहाँ पर है ही, आ, यहीं से कुछ दूरी पर बीजेपी का हेडक्वार्टर है जहां पर मार्च करने की बात आम आदमी पार्टी कर रही है। तो आम आदमी पार्टी के जो कार्यकर्ता होंगे, नेता होंगे, उनको मार्च करने से भी रोकना है। साथ ही ये बराबर में आम आदमी पार्टी से बिल्कुल लगी हुई Rouse Avenue कोर्ट भी है जहां पर Manish Sisodia की पेशी होनी है। तो बहुत कुछ यहां पर इसी जगह पर है, तो इस वजह से सुबह से ही ऐसी तैनाती है जैसी आम आदमी पार्टी हेडक्वार्टर पर कभी नहीं देखी गई। असल में आम आदमी पार्टी ने आ, कल Manish Sisodia की गिरफ्तारी के बाद में पूरे देश भर में बीजेपी के खिलाफ एक विरोध प्रदर्शन का आह्वान किया है और पुलिस को ऐसा लगता है, जो सुरक्षा बल है, पुलिस को ऐसा लगता है कि आम आदमी पार्टी कार्यकर्ता आज ज्यादा उग्र हो सकते हैं और बड़ी संख्या में प्रदर्शन के लिए निकल सकते हैं। तो इस वजह से सुबह से ही, इससे पहले भी प्रदर्शन हुए हैं, लेकिन सुबह से इस तरह की तैनाती नहीं होती देखी गई है जैसा कि तैनाती इस समय आम आदमी पार्टी के हेडक्वार्टर पर नजर आ रही है।
और शरद, जो नेता कल डिटेन किए गए थे उनको कब तक जो है आज छोड़ा जा सकता है?
देखिए, अभी अपडेट आई है कि जो नेता कल डिटेन किए गए थे वो अभी भी डिटेंशन में ही है, यानी कि अभी भी उनको छोड़ा नहीं गया है।
हम्म।
पुलिस का ये कहना था कि 24 घंटे तक हिरासत में रखने का अधिकार उनके पास होता है, तो करीब साढ़े बारह बजे तक का समय पुलिस के पास है। अगर तब तक पुलिस नहीं छोड़ती है तो फिर पुलिस को जो है गिरफ्तारी दिखानी पड़ेगी उन सभी नेताओं और कार्यकर्ताओं की। लेकिन फिलहाल अभी तक एक तो छोड़ा नहीं गया है उन नेताओं को, कार्यकर्ताओं को, और दूसरा हिरासत ही उनकी बताई गई है कि वो अभी तक हिरासत में है।
जी शुक्रिया, शुक्रिया शरद आपका सब जानकारी के लिए।
ताबिश।
आपके पीछे हम देख सकते हैं ट्रैफिक भी वहां पर काफी लग गया है और आप नजर बनाए रखिए, आपके पास हम लौटेंगे और अपडेट के लिए इससे जुड़े हुए। तो शरद बता रहे थे कि किस तरह की तैयारियां आम आदमी पार्टी का जो प्रदर्शन आज होने वाला है Manish Sisodia की गिरफ्तारी को लेकर, उसको लेकर वहां पर किया गया है। आम आदमी पार्टी का जो कार्यालय है उस वहां से शरद ये तस्वीरें आपके लिए लेकर आ रहे थे। फिलहाल एक ब्रेक के लिए यहाँ पर रुकेंगे। इस खबर पर हमारी नजर बनी हुई है। ब्रेक के उस पार कुछ और खबरें लेकर आपके लिए हाजिर होते हैं। 2024 के चुनावों से पहले विपक्षी दलों को एकजुट करने के प्रस्ताव के साथ कांग्रेस का रायपुर महाधिवेशन जो है वो रविवार को खत्म हो गया। कांग्रेस ने अपने राजनीतिक प्रस्ताव में विपक्ष को एकजुट करने के अलावा कांग्रेस को मजबूत करने के लिए एक और भारत जोड़ो यात्रा करने का भी फैसला लिया।
रायपुर अधिवेशन की समाप्ति के बाद से ही एक और यात्रा की चर्चा तेज हो गई है। कांग्रेस भारत जोड़ो यात्रा की चर्चाओं को थमने नहीं देना चाहती। इस बार ये यात्रा राहुल गांधी पूरब से पश्चिम की ओर करेंगे।
चर्चा तो चल ही रही है, आपको अभी जयराम रमेश जी ने भी बताया, तो चर्चा जब पूर्ण होगी उस पर जो निष्कर्ष निकलेगा वो आपको ज़रूर मालूम पड़ेगा। लेकिन जो कांग्रेस अध्यक्ष हमें कार्यक्रम देंगे, हम कांग्रेस के सिपाही बिल्कुल चौबीसों घंटे तैयार हैं, पसीना और खून बहाने को भी तैयार हैं।
तो क्या ये रास्ता पूरब से लेकर पश्चिम तक होगी?
चर्चा में है, चर्चा में बिल्कुल है।
क्या ये यात्रा जो है 2024 के चुनाव के पहले होगी?
जाहिर सी बात है, अगर चर्चा में है तो अभी के लिए ही है।
सरकार की सोच के बारे में आज आपको बताना चाहता हूं।
कांग्रेस के इस अधिवेशन में राहुल ने अपने भाषण में बीजेपी सरकार पर चीन के सामने घुटने टेकने का आरोप लगाया।
कुछ दिन पहले इंटरव्यू में कुछ दिन पहले इंटरव्यू में एक मंत्री ने कहा कि चाइना की इकोनॉमी हिंदुस्तान की इकोनॉमी से बड़ी है तो हम उनसे कैसे लड़ सकते हैं। चाइना की इकोनॉमी हिंदुस्तान की इकोनॉमी से बड़ी है तो हम उनसे कैसे लड़ सकते हैं। जब अंग्रेज हम पर राज करते थे, क्या उनकी इकोनॉमी हमारी इकोनॉमी से छोटी थी? इसका मतलब जो आपसे शक्तिमान है उससे आप लड़ो ही मत।
जो आपसे कमजोर है उसी से लड़ो, इसको कायरता कहा जाता है।
हमें केवल चलते रहना है। हमारी कई पीढ़ियां इसी रास्ते पर चलती रही और आगे भी चलते रहेंगे।
वहीं कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने बेरोजगारी और अमीर गरीब की बढ़ती दूरियों को लेकर के सरकार को आड़े हाथों लिया।
इसीलिए अब देश में जिस चिंताजनक स्तर पर गैर बराबरी बढ़ रही है, उसका बहुत खतरनाक संकेत मिल रहा है। अमीर और अमीर हो रहा है, जबकि गरीब और गरीब बन रहा है। गांव और शहरों के बीच खाई गहरी होती जा रही है। मैं आपको बोलना चाहता हूं कि एक मजबूत कांग्रेस से ही एक बुलंद भारत बन सकता है। मजबूत कांग्रेस, मजबूत कांग्रेस।
हमें अपना संगठन बनाना है, ब्लॉक तक बनाना है, नए लोगों को जोड़ना है, लेकिन ये कर्मकांड नहीं होना चाहिए, ये प्रस्ताव कागज पे नहीं रहना चाहिए।
कांग्रेस ने अपने राजनीतिक प्रस्ताव में समान विचार वाले राजनीतिक दलों को एक साथ लेकर के चलने की बात कही है, यानी 2024 के पहले विपक्षी दलों का एक मोर्चा बन सकता है।
इसको करने के लिए हम सबकी जिम्मेदारी बनती है। हमसे उम्मीदें हैं, ये उम्मीद है कि हम एकजुट हों, कि जितनी भी पार्टियां हैं, जितने भी दल हैं, जितने भी लोग हैं जिनकी विचारधारा इनसे विपरीत है, वो आगे आए, एकजुट होकर लड़ें। सबसे उम्मीद है, लेकिन सबसे ज्यादा उम्मीद कांग्रेस पार्टी से है आज।
इस साल होने वाले विधानसभा चुनाव और अगले साल के लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस देश भर में बड़े स्तर पर जनसंपर्क कार्यक्रम चलाएगी। रायपुर अधिवेशन में कांग्रेस ने भविष्य का प्रोग्राम तय किया है। समान विचारधारा वाले दलों के साथ 2024 के पहले गठबंधन किया जाएगा और भारत जोड़ो यात्रा की सफलता के बाद हाथ से हाथ जोड़ो यात्रा की अगली कड़ी पूरब से पश्चिम की ओर होगी, इसी साल होगी, विधानसभा चुनाव से पहले होगी, ताकि उसका जो मोमेंटम है वो 2024 के लोकसभा चुनाव तक जारी रहे। रायपुर से जुल्फिकार अली और करण पात्रा के साथ मनोरंजन भारती, NDTV India के लिए।